Welcome my dear students, आप सबको स्वागत है हिंदी व्याकरण क्लास में। Let's learn some grammar. बच्चों, आज हम विशेषण और विशेष्य के बारे में पढ़ेंगे। विशेषण का अंग्रेजी शब्द है एडजेक्टिव। विशेषण की परिभाषा क्या है? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। Word which describes a noun or a pronoun is called an adjective. So विशेष्य क्या होता है? परिभाषा यह है, जिस शब्द की विशेषता प्रकट की जाए उसे विशेष्य कहते हैं। Let's watch some examples. चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? यस, गुलाब, रोज, है ना? किस तरह का गुलाब है? गुलाब की रंग क्या है? हाँ, लाल रंग का है, तो ये लाल गुलाब है। तो चित्र में किसके बारे में बताया गया है? यस, गुलाब के बारे में। तो गुलाब क्या हो जाते हैं? विशेष होता है। गुलाब की विशेषता क्या है? लाल रंग की है, तो वो हो जाते हैं विशेषण। सो इस शब्द में गुलाब विशेष्य और लाल विशेषण होते हैं। विशेष्य क्या है? गुलाब। गुलाब की विशेषता क्या है? वो लाल रंग की है, तो उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण। Now let's watch another example. इस चित्र में क्या है? A beautiful garden. Garden को हम हिंदी में क्या कहते हैं? उपवन। ब्यूटीफुल को हम क्या कहते हैं? सुंदर। तो इस चित्र में एक सुंदर उपवन है।
तो उपवन क्या होता है? विशेष्य। किसके बारे में बताया है? उपवन के बारे में। तो उपवन होता है विशेष्य। उपवन की विशेषता क्या है? सुंदर है। तो सुंदर बन जाता है विशेषण। ठीक है? तो विशेष्य उपवन और विशेषण सुंदर।